नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता और आप देख रहे हैं Article19 India. बीजेपी सरकार फेक न्यूज पर लगाम लगाने के लिए IT act 2021 ले आई है। सरकार फेक न्यूज पर लगाम लगाने की बातें करती है, लेकिन उसकी ही पार्टी के नेता और प्रवक्ता खुलेआम फेक न्यूज को बढ़ावा देते हैं। लेकिन इस बार बीजेपी के एक प्रवक्ता को फेक न्यूज को बढ़ावा देना भारी पड़ गया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बीजेपी प्रवक्ता को जबरदस्त फटकार लगाते हुए माफी मांगने को कह दिया। ये मामला जुड़ा है तमिलनाडु में बिहार मजदूरों के साथ मारपीट की झूठी खबर से, जिसमें पहले ही यूट्यूबर मनीष कश्यप पर एनएसए लग चुका है और वो जेल में है, क्योंकि इस पूरी कहानी की स्क्रिप्ट तो उसी ने लिखी थी। उसी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बीजेपी प्रवक्ता प्रशांत उमेश पटेल को लताड़ लगा दी। जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस पंकज मित्तल की बेंच प्रशांत उमराव की दो याचिकाओं पर सुनवाई कर रही थी। उसी दौरान कोर्ट ने कहा कि उन्हें माफी मांगनी चाहिए। दरअसल यूपी बीजेपी के प्रवक्ता प्रशांत उमराव पटेल ने भी उस खबर को बढ़ावा दिया था, जिसमें यह बताया गया था कि तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों के साथ मारपीट की जा रही है, उन्हें काम नहीं करने दिया जा रहा है। इस झूठी खबर को सच बताने के लिए मनीष कश्यप ने बाकायदा एक स्क्रिप्ट तैयार की, बाजार से पट्टी, रुई, बीटाडीन आदि सामान लाया और अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर एक कमरे में वीडियो शूट किया, जिसमें दो लोग रोते हुए बता रहे हैं कि तमिलनाडु में उनके साथ मारपीट हुई है और वो जैसे तैसे जान बचाकर भागे हैं। इन लोगों के चेहरे पर चोट के झूठे निशान भी बनाए गए थे और इस वीडियो को शूट करके अपलोड कर दिया। सोशल मीडिया पर आते ही इस वीडियो ने तहलका मचा दिया। तमिलनाडु से लेकर बिहार तक की राजनीति गर्मा गई। मामले की जांच हुई तो जो सच्चाई निकल कर आई उसने सभी को हैरान कर दिया, जिसके बाद कार्रवाई शुरू हुई तो हर उस इंसान के खिलाफ एक्शन हुआ जिसने इस झूठी खबर को फैलाया था। इस सूची में बीजेपी प्रवक्ता का नाम भी है। सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी जताते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश भाजपा प्रवक्ता प्रशांत उमराव पटेल को माफी मांगनी चाहिए। इसके साथ ही कोर्ट ने कहा कि उमराव एक वकील हैं, उन्हें ज्यादा जिम्मेदार होना चाहिए और बिना जांच परख के इस तरह की खबरों को बढ़ावा नहीं देना चाहिए। बता दें कि यूपी बीजेपी प्रवक्ता प्रशांत उमराव पटेल पेशे से वकील हैं। ये बड़े घमंड के साथ कहते हैं कि मैं संयोग से नहीं बल्कि अपनी पसंद से वकील हूं, लेकिन एक वकील इस तरह की खबरों को फैला रहा है, सोचकर कितना अजीब लगता है। उनके पेशे को देखते हुए ही कोर्ट ने कहा, आप तो वकील हैं, आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, कुछ नहीं अपने पेशे की गरिमा का ही ख्याल रख लेते, आपको माफी मांगनी चाहिए। लेकिन प्रशांत उमराव पटेल भले ही ये बोलते हों कि वो पसंद से वकील बने हैं, लेकिन उनके बयान सिर्फ किसी नफरती भाषण देने वाले प्रवक्ता के ही लगते हैं, क्योंकि इस मामले से पहले बीजेपी प्रवक्ता अपने विवादित ट्वीट्स की वजह से चर्चा में आ चुके हैं। उन्होंने कई बार इस्लाम विरोधी, ईसाई विरोधी, महिला विरोधी ट्वीट कर विवादों में घिर चुके हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक पटेल ने 9 जुलाई 2018 को ट्वीट किया था कि 280 अनाथ नाबालिग लड़कियों को टेरेसा मिशनरी में गर्भवती किया गया और उनके बच्चों को तस्करी के लिए विदेश भेजा गया। जब पटेल के इस ट्वीट पर विवाद शुरू हुआ तो उन्होंने ट्वीट डिलीट कर दिया था।
वहीं 10 अगस्त 2013 को प्रशांत ने एक और विवादित ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि कल मुझे एक कुत्ते का पिल्ला मिला भटकते हुए, उसे पाल लिया है, उसका नाम मोहम्मद रखा है क्योंकि ईद के दिन मिला। वहीं जुलाई 2013 को अपने एक ट्वीट में उन्होंने लिखा था कि मोहम्मद की पत्नी के घर की जगह अब शौचालय बन गया है, मोहम्मद के जन्म स्थान को तोड़कर लाइब्रेरी बन गई है। इसके अलावा कठुआ रेप और मर्डर केस को लेकर 20 अप्रैल 2018 को पटेल ने ट्वीट कर कहा कि कठुआ मामले में कोई बलात्कार नहीं था, दोनों मीडिया रिपोर्ट्स कहते हैं। उसकी कहीं और हत्या कर दी गई और उसके शव को रसाना गांव में फेंक दिया गया। हिंदुओं को बदनाम करने की पूरी साजिश का पर्दाफाश हो चुका है। बता दें कि कठुआ रेप और मर्डर केस अभी भी कोर्ट में चल रहा है। यानी प्रशांत उमराव पटेल भले ही बड़े घमंड से खुद को वकील तो बताते हैं, लेकिन वो सिर्फ नफरती और भड़काऊ बयान देने की फैक्ट्री चला रहे हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट कई बार भड़काऊ बयान देने के खिलाफ सख्ती दिखा चुका है। और अब तो इन्होंने एक वकील रहते हुए बिना जांचे परखे एक ऐसी झूठी खबर को बढ़ावा दिया जो दो राज्यों के बीच की शांति को भंग कर सकती थी। ऐसे में अब सवाल उठ रहे हैं कि प्रशांत के खिलाफ उनके नफरती भाषण और झूठी खबरों के फैलाने को लेकर कार्रवाई कब होगी। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी जताते हुए माफी मांगने को कहा है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे एक पेज Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में आप और किन मुद्दों पर वीडियो देखना चाहते हैं वो भी बताइए। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।